कोविड -19 महामारी के कारण जो स्कूल लंबे अरसे तक बंद रहे हैं, उससे यह बात साफ नज़र आती है कि आज के दिन आत्मनिर्देशित शिक्षार्थी self-directed लर्नर बनना कितना आवश्यक हो गया है। आत्मनिर्देशित शिक्षार्थी बनने के दो आयाम हैं। पहला, एकलव्य जैसे मानसिक गुण, जैसे सीखने की ललक, दृढ़ निश्चय, लक्ष्य, ध्यान इत्यादि। और दूसरा, अच्छी क्वालिटी के निशुल्क ऑनलाइन लर्निंग संसाधनों की जानकारी। इस वीडियो में मैं आपको कुछ अच्छे और फ्री ऑनलाइन लर्निंग रिसोर्सेज दिखाना चाहता हूँ। पहला ऐसा संसाधन है Khan Academy, जो कि एक अमेरिकन नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। Khan Academy की वेबसाइट और ऐप में बहुत अच्छी क्वालिटी के वीडियो ट्यूटोरियल्स उपलब्ध हैं। अधिकतर लर्निंग कंटेंट इंग्लिश में है, पर मैथ्स के सिक्स्थ से इलेवेंथ क्लासेस के वीडियो ट्यूटोरियल्स अब हिंदी में भी उपलब्ध हैं। साइंस के कुछ वीडियो ट्यूटोरियल्स भी हिंदी में हैं और नए वीडियोस लगातार ऐड किए जा रहे हैं।
तो यहाँ पे इसे कर देंगे टू।
Khan Academy में वीडियो ही नहीं, ढेर सारी सेल्फ प्रैक्टिस एक्सरसाइजेज भी उपलब्ध हैं।
तो इससे हमें पता चल जाएगा कि इस नंबर लाइन पे हम किस पॉइंट की बात कर रहे हैं।
मेरे विचार में ट्यूशन फीस या कुमॉन जैसे संसाधनों में पैसा खर्च करने से शायद बेहतर है Khan Academy की निशुल्क सेल्फ प्रैक्टिस एक्सरसाइजेज इस्तेमाल करके सीखना। Khan Academy में आप या तो वीडियो ट्यूटोरियल देख सकते हैं या आप सीधे सम्स सॉल्व करना शुरू कर सकते हैं और फिर अगर कहीं फंसे तो हिंट ले सकते हैं या तब वीडियो ट्यूटोरियल देख सकते हैं। Khan Academy मास्टरी लर्निंग की पद्धति पर आधारित है, यानी एक टॉपिक के कुछ सवाल बिना हिंट लिए ठीक सॉल्व कर देने पर ही यह माना जाएगा कि आपने उस टॉपिक में मास्टरी हासिल कर ली है। बिना मास्टरी हासिल किए आप दूसरे टॉपिक पर जा तो सकते हैं, पर फिर आगे के एडवांस टॉपिक्स को समझने में प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि आपकी उस टॉपिक से जुड़े बुनियादी टॉपिक्स की समझ अभी गहरी नहीं है। Khan Academy में फ्री रजिस्टर और लॉगिन करके आप अपनी प्रोग्रेस ट्रैक कर सकते हैं और ऐसा करने से वेबसाइट का लर्नर एनालिटिक्स इंजन आपको दिखाता है कि आपने किस टॉपिक में कितने सम सॉल्व किए, कितने वीडियो देखे इत्यादि। ये एनालिसिस भी आपको उपलब्ध हो जाता है, जो खुद से सीखने में बहुत काम आता है। अगर आप कुछ करके बेहतर सीखते हैं, हैंड्स ऑन लर्निंग, तो Arvind Gupta जी की वेबसाइट टॉयज़ फ्रॉम ट्रैश एक बहुत अच्छा संसाधन है। इस वेबसाइट में बहुत सारी साइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स पर आधारित मज़ेदार एक्सपेरिमेंट्स हैं जो आप घर पर कर सकते हैं।
Resistor.
इन experiments के वीडियो ट्यूटोरियल्स काफ़ी सारी भाषाओं में उपलब्ध हैं।
For this we require a pencil, a bulb bulb holder, three.
वेबसाइट में और अच्छे संसाधनों के बहुत सारे लिंक्स भी हैं।
सैन फ्रांसिस्को के एक्सप्लोरेटेरियम के इस वेब पेज Science Snacks में टॉयज फ्रॉम ट्रैश जैसे साइंस के और मज़ेदार एक्सपेरिमेंट्स हैं। लर्निंग बाय डूइंग में अगर आपको मज़ा आता है तो आप ऑनलाइन सिमुलेटर्स और ऐप्स इस्तेमाल करके पढ़ने को रोचक बना सकते हैं। जैसे ये ऑनलाइन सिमुलेटर मोशन, एक्सेलरेशन और Velocity-Time Graph समझने के लिए एक अच्छा संसाधन है। इस सिमुलेटर में आप ऑनलाइन वर्चुअल सर्किट्स बना के इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित कॉन्सेप्ट्स बेहतर समझ सकते हैं। सिमुलेटर वेबसाइट्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में हैं। अगर आप अंग्रेजी से थोड़े कंफर्टेबल हैं तो TED-ED वेबसाइट सीखने का एक और अच्छा संसाधन है।
And either perished or survived by building up their immune responses.
इस वेबसाइट में कई सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को समझने के शॉर्ट एनिमेटेड वीडियोस हैं।
Around this point, herd immunity kicks in, and the virus can no longer find new hosts, so the pandemic fizzles out a short time after it began.
एनिमेशन के साथ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और क्रिटिकल थिंकिंग क्वेश्चंस भी हैं जिनको करके आप उस टॉपिक पर अपनी समझ और गहरी कर सकते हैं।
But there's another way to create herd immunity without such a high cost in life. Let's reset the clock to the moment WHO declared the pandemic. This time, governments and communities.
नोबेल प्राइज़ की वेबसाइट हर साल जिन टॉपिक्स पर नोबेल पुरस्कार दिया गया है उनको स्टूडेंट्स को समझाने के लिए लर्निंग रिसोर्सेज उपलब्ध करती है जो एकदम नए टॉपिक्स को समझने में सहायक हैं। इस वेबसाइट में कुछ इंटरेस्टिंग एजुकेशनल गेम्स भी हैं। Google Science Journal एक और मज़ेदार ऐप है जो आपके स्मार्टफोन में लगे सभी सेंसर्स की रीडिंग दिखाती है।
आप साउंड पोल्यूशन नापना चाहते हैं तो आप साउंड सेंसर पे जाएँ और जो भी आपकी पहली लोकेशन है, मान लो अपने स्कूल में कर रहे हो और जानना चाहते हो कि सबसे शोर मचाने वाली क्लास कौन सी है, तब आप ऐप को लेके जाएँ और ध्यान दे रहे बटन दबा के पहली ऑब्जर्वेशन ले लें और वो क्लास पहली क्लास।
सभी स्मार्टफोन्स में लाइट, साउंड और मोशन एक्सेलेरोमीटर सेंसर लगे होते हैं। इस ऐप का प्रयोग करके आप फिजिक्स की इन कॉन्सेप्ट्स को समझने के लिए एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं। Google science journal app मैंने एक और वीडियो में समझाई है। ब्लॉकली और स्क्रैच खेल खेल में कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखने के अच्छे संसाधन हैं। ब्लॉकली पर मेरा एक वीडियो है और स्क्रैच पर मेरी एक पूरी वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ है हिंदी में। ये केवल कुछ उदाहरण हैं समझाने के लिए कि आज एक आत्मनिर्देशित शिक्षार्थी के पास कितने विकल्प उपलब्ध हैं रोचक तरीके से खुद से पढ़ने के। बस आपके अंदर सीखने की ललक होनी चाहिए। इन संसाधनों को प्रयोग करके देखिएगा और अगर आप कोई और वेबसाइट, ऐप, गेम या सिमुलेटर के बारे में जानते हैं तो कमेंट्स में लिंक शेयर कीजिएगा।